हाई वीवेन आम एड्वोकेट सप्नाव काशिक और आज हम बात करने वाले हैं कि कोई किरायदार प्रॉपर्टी का माले कब बन जाता है अक्सर लोगों के कुश्चिन्स आते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी पर कई सालों से एक ही किरायदार रह रहे हैं क्या 12 साल के बाद वो हमारी प्रॉपर्टी पर एड्वर्स परजेशन क्लेम कर देंगे या ऐसे ही कुछ और कोश्चिन्स आते हैं कई बार किरायदार का कोश्चिन आता है कि मैं इस प्रॉपर्टी पर पिछले 50 सालों से रह रह रहा हूं अब यह प्रॉपर्टी मेरी हो गई है क्या मैं इस पर क्लेम कर सकता हूं अक्सर ऐसे कोश्चिन्स हमारे पास आते हैं तो अक्सर लोगों का कोश्चिन्स सबसे पहले यह होता है कि क्या कोई किरायदार हमारी प्रॉपर्टी पर अगर 12 साल से रह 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 रहे तो वो हमारी प्रॉपर्टी पर adverse position क्लेम कर सकता है एड़र्स प्रजेशन का मतलब यह होता है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी प्रॉपर्टी में 12 साल से जाधा तक और अगर गवर्मेंट की प्रॉपर्टी है सरकारी संपत्ती पे 30 साल से जाधा तक बिना किसी रोक टोके बिना कोई पेमिंट किये या किसी तरीके से शांती अगर कोई साल से घायरा करें यौन किसी के समपत्ती कामालिक सकता है नहीं कोई व्यक्ति अगर आपने उनको रेंट अग्रीमेंट बनवाया था उनके साथ या उनको वह आपको रेंट पे करते हैं और आपके पास उसकी रसीद है तो किरायदार हमेशा किरायदार रहेगा वह उस पर एडवर्स पॉजेशन क्लेम नहीं कर सकता लेकिन अगर आपने कभी कोई रेंट नहीं बनवाया आपने कभी उनसे रेंट नहीं लिया तो वह उस प्रॉपर्टी पर एडवर्स पॉजेशन क्लेम कर सकते हैं रेंट अग्रीमेंट आप कभी भी किसी को प्रॉपर्टी रेंट पर देते हैं तो हमेशा ध्यान रखें कि आप अपनी प्रॉपर्टी देते वक रेंट अग्रीमेंट ज़रूर बनवाएं अक्सर लोग यह सोचते हैं कि हम आपLife महींट करेंट मेंपारें ऐसा जरूरी नहीं होता निआे व label एक्सर लोगा हैं क्वाइंट अक्सर के पास अपना रेंट यहिस्टर कर्वाना होता है लेकिन अगर आपने 11 महीने से कम का rent agreement बनवाए तो आप उसको notarize भी करवा सकते हैं वो court में valid होता है इसलिए आप बेशक 11 महीने का ही rent agreement बनवाए पर rent agreement जरूर बनवाए rent agreement अगर एक बार बन गया तो यह स्तिती साफ हो जाती है कि उस व्यक्ती ने वो property किराय पर ली है अगर एक बार उनका यह टाइटल किरायदार का टैनेंट का आ गया तो वह हमेशा किरायदार ही रहेंगे चाहे वह कितने ही साल उसमें रहें चाहे वह 20, 50, 55, 70, 80, 100 साल भी रहें तो भी वह किरायदार ही रहेंगे किरायदार कभी भी adverse possession claim नहीं कर सकता संपत्ती का मालिक हमेशा संपत्ती का मालिक रहता है किरायदार हमेशा किरायदार रहता है बशर्ते आपने वह property के title आपके पास clear है वह व्यक्ति ने आप से जो property है वह रेंट पर लिए थी आपके बास rent agreement था भलाई है आपने एक बार आप उसका कितना किराया बढ़ा देंगे यानि कि अगर आप 11 महीने के बाद अपने रेंट अग्रिमेंट तरिनी भी करवाए कर तो भी माना जाएगा कि वह विक्ति किराया पे रह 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 है और आपके पास किराया की रसीदे होनी चाहिए इसके लिए हमेशा ये कोशिश करें कि रेंट अग्रीमेंट जरूर बना के रखें अगर आपके पास रेंट अग्रीमेंट नहीं है तो वह व्यक्ति एड़र्स पोजेशन शायद क्लेम कर सकता है क्योंकि वह यह कह सकता है कि उसने प्रॉपर्टी खरीद लिया वह इतने सारे क्लेंस प्रॉपर्टी पर आ सकते हैं इसलिए हमेशा याद रखें कि किरायदार तभी किरायदार रहेगा जब आपने उसको किरायदार वाली पोजीशन दी होगी यानि कि आप उससे रेंट कलेक्ट करते हैं आपके पास रेंट अग्रीमेंट किराय पर कोई भी वीडियोस चाहते हैं प्लीज कॉमेंट सेक्षिए